नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं सभी पेंशनर्स और केंद्रीय कर्मचारियों का हार्दिक स्वागत करती हूं। दोस्तों, MSP यानी मिलिट्री सर्विस पे पर क्या अपडेट निकल कर आई है, ये हम आपको बिल्कुल डिटेल में शेयर करेंगे। दोस्तों, हमारे जो जवानों के लिए JCo बनना एक बहुत ही बड़ी उम्मीद होती है। फौज की एक बटालियन में जहां करीब 800 जवान होते हैं, वहीं 42 JCO होते हैं। छठे पे कमीशन के बाद से ही सभी फौजियों को मिलिट्री सर्विस पे दिया जाता है, जो सैलरी का ही हिस्सा होता है। और इसमें दो स्लैब होते हैं। ऑफिसर्स को महीने में पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये दिए जाते हैं और JCO व जवानों को पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये। सेना का प्रपोजल था कि इसके तीन स्लैब किए जाएं और JCO को भी जो उनका हक है वो बराबर दिया जाए, दस हज़ार रुपये कम से कम JCO को भी दिए जाएं। और ऑफिसर्स और जो JCO के बीच ये इतना फ़र्क है, इसे ख़त्म किया जाए। और रक्षा मंत्रालय इसे सहमत था, लेकिन जो फाइनेंस मिनिस्ट्री ने इसे रिजेक्ट कर दिया था। मिलिट्री सर्विस पे फौज के काम और कठिन परिस्थितियों को देखते हुए तय किया गया था। रक्षा मंत्रालय की सहमति के बाद तीनों सेना के एक लाख से ज़्यादा JCO को उम्मीद थी कि उनका मिलिट्री सर्विस पे बढ़ेगा, लेकिन इसे जो फाइनेंस मिनिस्ट्री ने उन्हें तगड़ा झटका दिया, क्योंकि उन्होंने मना कर दिया है कि इसे इक्वल बिल्कुल अभी जो इक्वल करने का कोई प्रस्ताव अभी नहीं है। और दोस्तों, आप सभी को बता दें कि जो हमारे जवानों की जो कठिन परिस्थितियों को देखते हुए इसे तय किया गया था, तो आप सभी जानते हैं कि उन्हीं कठिन परिस्थितियों में ऑफिसर्स काम करते हैं और उन्हीं कठिन परिस्थितियों में हमारे JCO भी काम करते हैं। अगर ये इस पर दिया जाता है कि उनके जो फौज के काम को देखकर दिया जाता है, तो उसमें बिल्कुल भी फ़र्क नहीं किया जाना चाहिए। हमारे JCO को भी बराबर MSP का हक मिलना चाहिए। इसे लेकर जो Delhi High Court में हमारे जो JCO जवान हैं, ORs हैं, उन्होंने केस फाइल किया था कि उन्हें बराबर हक दिया जाए, जिस पर लगातार हियरिंग्स चल रही हैं। मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखाती हूं कि क्या केस स्टेटस वहां पर चल रहा है, आप देख सकते हैं। दोस्तों, Delhi High Court की जो ऑफिशियल वेबसाइट पे है, इस पर हम जो JCO ORs का जो केस MSP का चल रहा है उसकी जो सभी डिटेल्स यहाँ पर देख सकते हैं। आप यहाँ पर ओपन करके खुद भी चेक कर सकते हैं। इसकी लिस्टिंग डिटेल्स हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि 7 जनवरी 2022 को अब हीयरिंग होनी है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि 16 ग्यारह यानी 16 नवंबर 2021 को भी हीयरिंग होनी थी, लेकिन वो नहीं हो पाई थी। और आगे की जो तारीख अब 7 जनवरी की है, महज 6 दिन बचे हुए हैं। MSP के केस को लेकर हियरिंग होनी है 7 जनवरी 2022 को। हमारे जो सभी JCO हैं, उनको वेट है कि क्या इस पर हियरिंग होगी और क्या फैसला निकलेगा बराबर MSP का जो केस चल रहा है। दोस्तों, जैसे ही 7 जनवरी 2022 को Delhi High Court से कोई अपडेट आती है, हम फिर से आपके साथ तुरंत जुड़ेंगे और आपको अपडेट करेंगे, शेयर करेंगे। दोस्तों, फिर मिलते हैं जैसे ही अपडेट आएगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।